जय हिंद friends, welcome to article 21A। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग हिमाचल प्रदेश के नेशनल पार्क को डिस्कस करेंगे। नेशनल पार्क शुरू करने से पहले बहुत बच्चों को हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के मैप के लोकेशन में कंफ्यूजन होती है, तो चलिए पहले इसे देखते हैं। जैसा कि हमें पता है ये हमारा उत्तर प्रदेश है और साल है 2000, जब उत्तर प्रदेश से टूट करके ही हमारा उत्तराखंड बना था, हमारा यूके बना था। और J&K and Ladakh के पास हमारा है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश नॉर्थ में है और उत्तराखंड उसके कंपैरिजन में साउथ में है। उत्तर प्रदेश के पास होगा हमारा यूके एंड J&K Ladakh के पास होगा हमारा हिमाचल प्रदेश। तो चलिए हिमाचल प्रदेश के नेशनल पार्क के बारे में देखते हैं। हिमाचल प्रदेश का पहला नेशनल पार्क है Great Himalaya National Park, second one is Inder Kila National Park, Kheer Ganga National Park, Pin Valley National Park and the last one is Simbalbara National Park. अगर इन सारे नेशनल पार्क के मैप पे लोकेशन की बात करें तो इंदर किला नेशनल पार्क सबसे नॉर्थ में है, then Kheer Ganga National Park, Pin Valley National Park, Great Himalaya National Park and सबसे साउथ में है सिंबलबारा नेशनल पार्क। आप इन सारे नेशनल पार्क के नॉर्थ टू साउथ सीक्वेंस को भी याद रखेंगे। एग्जाम में डायरेक्टली इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा नेशनल पार्क साउथ में है और कौन सा नॉर्थ में, या फिर साउथ टू नॉर्थ में इसे कहते हैं अरेंज करने, या नॉर्थ टू साउथ में कहते हैं इसे अरेंज करो। तो हमें इनके सीक्वेंस याद रखने हैं। इंदर किला सबसे नॉर्थ में है, फिर Kheer Ganga, Pin Valley, Great Himalaya और सिंबलबारा सबसे साउथ में है। सिंबलबारा एस से शुरू होता है और साउथ भी एस से शुरू होता है, तो हम ऐसे याद रख सकते हैं सिंबलबारा सबसे साउथ में है। अब चलिए हम कुछ ट्रिक्स देख लेते हैं जिससे हम हिमाचल प्रदेश के नेशनल पार्क को याद रख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में हमारा जो मेन कैरेक्टर है वो है इंदर। इंदर खीर खा के पिन से सिम निकाल के हिमालय में फेंक देता है। हमारा क्या ट्रिक है यहां पे? इंदर खीर खा के पिन से सिम निकाल के हिमालय फेंक देता है। ओके, चूंकि इंदर कहाँ रहता है? हिमाचल प्रदेश में, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये हिमालय में सिम फेंकेगा और सिम निकालते हम किससे हैं? पिन से हैं। ओके, तो इंदर खीर खा करके पिन से सिम निकालता है और सिम को कहाँ फेंक देता है? हिमालय में फेंक देता है। तो great Himalaya national park, Indar Kila national park, Kheer Ganga national park, Pin valley and Simbalbara. चलिए एक एक करके इन सारे नेशनल पार्क की डिटेल्स देखते हैं और शुरुआत करते हैं पिन वैली नेशनल पार्क से। Pin valley national park Lahaul and Spiti region में लोकेटेड है और ये कोल्ड डिजर्ट बायोस्फीयर का पार्ट है। कोल्ड डिजर्ट मतलब ठंडा रेगिस्तान। कोल्ड डिजर्ट की अगर एक एग्जांपल हम जानें तो हमारे विश्व में, हमारे पूरे वर्ल्ड में सबसे बड़ा कोल्ड डिजर्ट कौन सा है? अंटार्कटिका। ओके, तो Pin valley national park Lahaul and Spiti region में लोकेटेड है और ये कोल्ड डिजर्ट बायोस्फीयर का पार्ट भी है। यहाँ पे एक स्पीसीज हमें याद रखनी है, साइबेरियन आइबेक्स, जो कि लीस्ट कंसर्न है। तो इसकी IUCN status हमें याद नहीं रखनी है, बट साइबेरियन आइबेक्स हमें पिन वैली नेशनल पार्क में मिलेगा, ये हमें याद रखना है। Our next national park is Great Himalaya national park. हम सबका बचपन से एक ख्वाब रहता है कि हम कुल्लू मनाली घूमने जाए, तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क कहाँ लोकेटेड है? कुल्लू रीजन में लोकेटेड है। तो आप जब भी कुल्लू घूमने जाएं तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जरूर देख के आएँ। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क से तीर्थन नदी फ्लो करती है। अब हम इसे याद कैसे रखेंगे? जैसा कि हम जानते हैं हिमालयन रीजन में बहुत सारे तीर्थ के स्थान हैं, जैसे केदारनाथ, बद्रीनाथ। तो यहाँ से कौन सी नदी बहेगी? तीर्थन नदी। चूँकि हिमालय में बहुत सारे तीर्थ के स्थान हैं तो यहाँ से कौन सी नदी बहेगी? तीर्थन नदी बहेगी। अगर इसके स्पीसीज की बात करें तो हिमालयन ब्राउन बियर मिलेगा। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क में कौन सा स्पीसीज मिलेगा? Himalayan brown bear. इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी IUCN status क्या है? क्रिटिकली इंडेंजर है। Our next species is Siberian ibex. Siberian ibex हमें पिन वैली में भी मिला था और साइबेरियन आइबेक्स हमें ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क में भी मिलेगा। तो इसमें क्या क्या डिटेल हमने देखा? Great Himalayan national park Kullu region में लोकेटेड है, यहाँ से तीर्थन नदी फ्लो करती है और हिमालयन ब्राउन बियर यहाँ पे हमें मिलता है जो कि क्रिटिकली इंडेंजर है। Our next national park is Simbalbara national park. इसमें हमें एक डिटेल याद रखनी है कि ये पवंता वैली में लोकेटेड है और यहाँ पे डेंस साल फॉरेस्ट हमें देखने को मिलता है। तो हम कैसे याद रखेंगे? सिम साल।
सिमसाल, सिमसाल। ओके, सिंबलबारा में क्या मिलेगा? साल फॉरेस्ट मिलेगा। और यहाँ पे कौन सा स्पीसीज है? सांबर। तो हम ऐसे याद रखेंगे, सिमसाल सांबर। सिंबलबारा नेशनल पार्क जो कि पवंता वैली में लोकेटेड है, यहाँ पे डेंस साल फॉरेस्ट मिलेगा और यहाँ पे स्पीसीज हमें मिलेगी सांबर, सिमसाल सांबर। इस ट्रिक से हम इस नेशनल पार्क की डिटेल्स याद रखेंगे। Our next national park is Kheer Ganga national park. Kheer Ganga national park भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। हमने पिछले स्लाइड में पढ़ा था कि ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और खीर गंगा नेशनल पार्क भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। यहाँ पे हमें स्नो लियोपार्ड मिलेगा, हिमालयन ब्राउन बियर मिलेगा और इसे 2010 में स्टैब्लिश किया गया था। तो Kheer Ganga national park Kullu district में लोकेटेड है और यहाँ पे हमें snow leopard, Himalayan brown bear मिलेगा। इंदर किला नेशनल पार्क की बात करें तो इसे भी साल 2010 में स्टैब्लिश किया गया था और ये भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। यहाँ से रिवर ब्यास फ्लो करती है और यहाँ पे लगभग 250 स्पीसीज से भी ज़्यादा बर्ड के रिकॉर्ड किए गए हैं कि यहाँ पे बर्ड के 250 से भी ज़्यादा स्पीसीज आते हैं। और brown and black bear, leopard और बहुत सारे डियर एंड गोट यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। तो इंदर किला नेशनल पार्क में हमने क्या पढ़ा? ये नेशनल पार्क 2010 में स्टैब्लिश किया गया था, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट के अंदर, रिवर व्यास इससे एसोसिएटेड है। 250 से भी ज़्यादा बर्ड के स्पीसीज यहाँ हमें देखने को मिलते हैं और brown and black bear, leopard और बहुत सारे माउंटेन डियर एंड गोट यहाँ पे हमें मिलते हैं। और जैसा कि हमने जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख में और हिमाचल प्रदेश में बहुत सारे स्पीसीज को पढ़ा है, तो at the end of the course ये सारे स्पीसीज इकट्ठा ना हो जाए और आपको याद करने में, रिवाइज करने में आसानी हो, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि एक ब्लैंक सीट पे चार्ट बना सकते हो जिसमें आप हेडिंग में critically endanger, endanger, vulnerable and near threaten रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे हम नीचे में क्या करेंगे, सारे स्पीसीज के नाम एक पेज पे लिखेंगे। ओके, क्रिटिकली इंडेंजर में हमने पढ़ा था कश्मीरी स्टैग, आज हमने पढ़ा हिमालयन ब्राउन बियर। और हिमालयन ब्राउन बियर कहाँ लोकेटेड है, कहाँ मिलता है ये हमें? ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क में, जहाँ से हमने पढ़ा था कि तीर्थन रिवर भी फ्लो करती है। इंडेंजर में अगर स्पीसीज की बात करें तो यहाँ पे हमें एलिफेंट, बंगाल टाइगर, वनरेबल की बात करें तो हम यहाँ पे स्नो लेपर्ड लिख सकते हैं। स्नो लेपर्ड हमें कहाँ मिलेगा? हेमिस नेशनल पार्क में।
वल्नरेबल में और सांबर भी हमने आज पढ़ा, ठीक है। ये लिस्ट और भी लंबी होती जाएंगी जैसे जैसे ये कोर्स आगे बढ़ेगा। तो आप डे 1 से ही ये लिस्ट बनाएं और सारे स्पीसीज को एक एक करके इसमें लिखें, ताकि at the end of the course एक या मैक्स टू मैक्स 2 पेज में आपके सारे स्पीसीज एक जगह लिखे हों, ताकि आप उसको ईजिली रिवाइज भी कर पाओ और उसे याद भी रख पाओ। ओके, क्योंकि इससे एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सा स्पीसीज इनमें से क्रिटिकली इंडेंजर है, कौन सा इंडेंजर है। इसी के साथ हमने हिमाचल प्रदेश के सारे नेशनल पार्क को कवर कर लिया है। आज हमने क्या क्या देखा, हिमाचल प्रदेश के नेशनल पार्क के नाम जाने, उनके लोकेशन देखी, पिन वैली नेशनल पार्क के बारे में पढ़ा कि ये लाहौल स्पीति रीजन में लोकेटेड है और ये कोल्ड डिजर्ट बायोस्फीयर का भी पार्ट है। यहाँ पे साइबेरियन एबेक्स मिलता है। ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क हमने देखा जो कुल्लू रीजन में लोकेटेड है और यहाँ से कौन सी नदी बहती है, तीर्थन नदी। ओके, और ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क में हमें क्या मिलेगा, हिमालयन ब्राउन बियर मिलेगा, जो कि क्रिटिकली इंडेंजर है। ये अपने को याद रखना है, एग्जाम में बहुत बार डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। दूसरा साइबेरियन आइबेक्स। तीसरा हमने सिम्मलवारा पढ़ा था जो पवंता वैली में लोकेटेड है और यहाँ पे साल फॉरेस्ट मिलते हैं हमें, डेंस साल फॉरेस्ट, तो इसे हम याद रखेंगे सिम साल से, सिम साल। ओके, इसी के साथ हमने हिमाचल प्रदेश के सारे नेशनल पार्क कवर कर लिए हैं। उम्मीद है आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.